हेलो दोस्तों, मैं सागर Sagar Robotics में आपका स्वागत करता हूँ। आज की इस वीडियो में हम एक Infinity Illusion Mirror बनाने वाले हैं। तो चलिए इस मिरर को बनाना शुरू करते हैं। तो इस Infinity Illusion Mirror को बनाने के लिए मैंने इस तरीके के चार पीस कट कर लिए। ये मैंने एसीपी की शीट से कट किया है। आप इन पीस की जगह पे एमडीएफ बोर्ड के पीस भी ले सकते हो और एमडीएफ बोर्ड भी नहीं हो तो जो अपनी वो स्केल आती है छोटी, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर पीवीसी शीट के टुकड़ों का भी। तो इनके नाप मैंने आपको स्क्रीन पे दिखा दिए है कि है तो आप इनके नाप अपने हिसाब से कर सकते हो। मतलब आपके पास जो शीशा जिस नाप का अवेलेबल है उस नाप के आप इन पीसों को कट कर लेना। फिर इन पीस को आपको ऐसे जोड़ना है। तो मैं इसे जोड़ने के लिए फेविक्विक का इस्तेमाल करने वाला हूँ। आप यहाँ पे हॉट ग्लू का भी इस्तेमाल कर सकते हो, ये उससे भी चिपक जाएगा, लेकिन फेविक्विक से काफ़ी अच्छा चिपक जाएगा। तो मैंने इसे फेविक्विक लगा के ऐसे पकड़ लिया है। अब यहाँ से मैं ट्राई स्क्वायर, जिसको हिंदी में गुनिया कहते हैं, उसे लगाने वाला हूँ। ये इसलिए लगा रहा हूँ कि ये बिल्कुल एकदम 90 डिग्री में चिपक जाए। तो मैंने इसे चिपका दिया, ये सूख चुका है। आपको तो पता है फेविक्विक कितने जल्दी चिपक जाती है। वैसे ही मैंने दूसरे एंड पे भी फेविक्विक का एक बूंद लगा दिया है और ये जो बड़ी वाली टुकड़ा है दूसरा, उसको भी मैं यहाँ पे चिपका देने वाला हूँ। इसे भी चिपकाना वैसे ही है जैसे उधर का चिपकाया था। और मैं उस पे भी ट्राई स्क्वायर लगा के देख लेता हूँ इसको कि 90 डिग्री में है या नहीं। तो इसे चिपका लिया। उसके बाद आखिर का जो बचा है उस पर भी मैं फेविक्विक लगा लेता हूँ दोनों साइड से। तो मैंने इस पे फेविक्विक लगा दी। उसके बाद मैं इसे ऐसे चिपका देने वाला हूँ। अब आपको ट्राई स्क्वायर लगाने की ज़रूरत नहीं है, वैसे ही 90 डिग्री में आ जाएगा। तो मैंने इसे चिपका दिया। अब ये अच्छे से चिपक चुका है। आप वीडियो में आपको भी बिल्कुल इसी तरीके से फ्रेम बनानी है। आपका शीशा जिस नाप का हो उस नाप की आपको फ्रेम बनानी है। तो उसके बाद मैंने एक R G B L E D strip ले ली जो कि 12 वोल्ट की होती है। आपको पता ही है, इसकी जगह पे आप, आपको जो पसंद है वो कलर, मतलब रेड, ग्रीन, ब्लू या फिर वाइट, जो भी आपके पास हो वो लगा सकते हो। तो मैं यहाँ पे आरजीबी वाली लगा रहा हूँ, मतलब इस पे एक LED रेड है, एक ग्रीन है और एक ब्लू है, ऐसे कर करके इसकी पेयर है तीन तीन एलईडीज की। आप इसकी जगह पे वो जो रिमोट से कंट्रोल होने वाली आती है वो भी लगा सकते हो, वो भी काफ़ी अच्छा दिखेगी। तो उसका नीचे का जो टेप रहता है उससे मैं चिपका देता हूँ, वो जो पेपर है वो निकाल के। तो ये मैंने ऐसे चिपका दी। दोस्तों, आप अगर Sagar Robotics चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वो जो बाजू वाला घंटे का आइकॉन है उसे भी दबा दीजिएगा, ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ वो आपको मिल सके। मेरे चैनल पे अच्छे से अच्छे इलेक्ट्रॉनिक प्रोजेक्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। और वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा दोस्तों। और अगर आपको इसे बनाने में कोई परेशानी आती है, कोई प्रॉब्लम आता है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हो, मैं इसका रिप्लाई ज़रूर कर देता हूँ। तो मैंने ये पट्टी चिपका ली है, ये पेपर पूरा निकाल लेता हूँ। इस पट्टी को ऐसे चिपका देता हूँ तो ये अच्छे से चिपक चुकी है।
ये अच्छे से चिपक जाती है क्योंकि नीचे वाले का जो हमारा एसीपी है वो भी अच्छा है, तो ये चिपक चुकी है। इसके बाद हम, हमें इसके ऊपर वायरिंग करनी है, तो इसके लिए मैं दो वायर ले लेता हूँ। इनमें कि आप कौन से भी कलर के वायर ले सकते हो, मतलब ऐसे तरीके से दो वायर लगने वाले हैं छोटे-छोटे। आप इसकी जगह पे मोबाइल चार्जर की पुरानी वायर भी लगा सकते हो, लेकिन मैं ये जो रेनबो वायर आती है उसमें के दो वायर निकाल लेता हूँ और इसे लगा देता हूँ। तो मैं ये जो होल किया था उसमें से इसे डाल देने वाला हूँ दोस्तों, और इसे डालने के बाद यहाँ पे मैं सोल्डर कर दूंगा। यहाँ पे पॉजिटिव और निगेटिव रहता है, अगर आप गलत लगाते हो तो कुछ नहीं होने वाला, आपका LED नहीं जलेगा, आपको पलटा के देखनी है वायरिंग, ये जो बाहर वाली है ये। तो दोस्तों इतना हमारा काम कंप्लीट हो चुका है, अब सिर्फ इसको मिरर चिपकाने का रह गया है। तो इसके लिए मैंने इस तरीके का एक मिरर ले लिया। ये बाजार में आपको पंद्रह बीस रुपए तक मिल जाएगा मिरर। ये अपना जो नॉर्मल मिरर होता है वही है, उसका फ्रेम मैंने निकाल दिया है। तो उसके इसे चिपकाने के लिए मैं एरल टाइट का इस्तेमाल करने वाला हूँ। आप इसकी जगह पे फेविक्विक भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन कांच को चिपकाने के लिए एरल टाइट काफ़ी अच्छी होती है। तो मैं दोनों जो ट्यूब है, मतलब इपॉक्सी रेजिन है, उनको निकाल लेता हूँ और मिक्स कर लेता हूँ। तो मैंने दोनों को निकाल लिया और अब इन्हें मिक्स कर देने वाला हूँ। तो दोस्तों आपको ये एरल टाइट निकालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देना है। तो इसके लिए मैं एक लकड़ी की काड़ी का टुकड़ा इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप यहाँ पे कोई स्क्रू ड्राइवर, तार वार किससे भी इसे बना मिक्स कर सकते हो। और इसे मिक्स करने के बाद मैं पूरे फ्रेम के ऊपर इसे लगा दूंगा। तो मैंने ये पूरी फ्रेम के ऊपर लगा दिया है। आप देख सकते हो, आपको पूरी फ्रेम के ऊपर ही लगाना है क्योंकि ये इससे अच्छा चिपक जाएगा। और इसे पूरी फ्रेम के ऊपर लगाने के बाद ये जो फ्रेम है उसे आपको इस शीशे के ऊपर ऐसे रख देना है और इसके ऊपर कुछ वजन रख देना कि ये अच्छे से चिपक जाए। और आप इसके अंदर जो फैन देख रहे हो वो भी मैंने बनाया है, 12 वोल्ट का है, तो आप उसे भी देख सकते हो। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो दोस्तों मैंने और थोड़ा सा एरल टाइट मिक्स कर लिया है और ऊपर की साइड में भी मैं फ्रेम में इस एरल टाइट को लगा देने वाला हूँ। तो मैंने इसे ऊपर की साइड पे भी लगा दिया, आप देख सकते हो, अच्छे से लगा देना है। और ये लगाने के बाद दोस्तों आपको जो वो ब्लू कलर का मिरर आता है वो ले लेना है, मतलब ये टू वे मिरर जिसे बोलते हैं ये है। ये टू वे मिरर आपको जो विंडो बनाते हैं उनकी दुकान में मिल जाएगा, वहाँ से आप ले आ सकते हो इसे। और इसको ऊपर से मैंने लगा दिया है। अब ये सूख जाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसे मैंने 2-3 घंटा सूखने के लिए रख दिया।
तो ये सूख गया। ये सूखने के बाद मैंने ये जो आप साइड से काला काला देख रहे हो, ये मैंने जो अपना वो टेप रहता है प्लास्टिक का, उसे चिपका दिया है ताकि इसे अच्छा सा लुक आ जाए। आप यहाँ पे टेप लगा सकते हो, कौन सा भी जो आपके पास हो, और नहीं भी लगाया तो चल जाएगा, कोई इसका ऐसा काम नहीं है। तो अब मैं इसको वायरिंग कर देता हूँ। तो पॉजिटिव नेगेटिव मैंने वायर लगा दी। आप ये जो सप्लाई देख रहे हो इसको चलाने का 12 वोल्ट का, तो ये भी मेरे चैनल पे, इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अगर चाहे तो आप देख सकते हो। आप इसे किसी भी 12 वोल्ट से चला सकते हो, अपनी बाइक की बैटरी से, कार की बैटरी से या एडाप्टर से चला सकते हो। तो मैंने ऑन कर दिया, आप देख सकते हो ये कितना अच्छा दिख रहा है। ये आपके रूम को काफ़ी हद तक डेकोरेट करने वाला है। मतलब ये आप अगर ख़रीदने जाओगे अमेज़न पे या कहीं ऑनलाइन तो ये आपको बहुत सात आठ सौ रुपये तक मिल जाएगा, और आप घर पे इसे बहुत कम रुपए में, मतलब साठ सत्तर रुपये में बना सकते हो। तो देखो, आप देख सकते हो कितना अच्छे से दिख रहा है। दोस्तों, आपने अभी तक भी मेरे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं कर दिया है तो जल्दी से कर लो, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर देना, और कमेंट में भी लिख देना वीडियो कैसा है। तो, तो मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए।